Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं ultrastructure of bacterial cell, यानी कि जो bacteria होती है उसकी सेल का ultrastructure कैसा होता है वो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। एंड इस टॉपिक पे हम सिक्स पॉइंट्स जो हैं वन बाय वन कवर करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सो बेसिकली स्टूडेंट्स, किसी भी bacteria की सेल को स्टडी किया जाता है by using the electron microscope. Okay, and जब इन bacteria की सेल की स्टडी की जाती है तो बहुत सारी स्टेनिंग की मेथड देखी जा सकती है जो कि हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस कर ली है। ओके, सो एक टिपिकल bacterial cell के अंदर हम देखते हैं कि थ्री लेयर्ड इन्वेलोप का स्ट्रक्चर होता है। तीन लेयर्स में हमको bacteria की सेल जो है वो दिखाई देती है उसके आउटर सरफेस पे। इन लेयर्स को बोला गया है कैप्सूल और slime, cell wall and the cell membrane respectively. यानी कि ये तीन लेयर्स के फॉर्म बताए गए हैं। तीन लेयर्स जो हमको उनके आउटर सरफेस पे दिखाई देती है वही है कैप्सूल और slime, cell wall and the cell membrane. So basically students, इस bacteria के सेल के अंदर हमको प्रोटोप्लाज्म जो है दिखाई देता है एंड ये प्रोटोप्लाज्म जो हमको दिखाई देता है वो सेल मेम्ब्रेन के अंदर होता है, जहां पर हमको बहुत सारे सेल के ऑर्गेनेल्स यानी कि बहुत सारे अलग अलग पार्ट जो हैं वो स्कैटर्ड दिखाई देते हैं, यानी कि फैले हुए दिखाई देते हैं, जो जो कि एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं। Okay students, so basically bacterial cell ये रिप्रेजेंट करता है कि किस तरीके से एक टिपिकल प्रोकैरियोटिक का स्ट्रक्चर होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए वन बाय वन इस bacterial cell के जो मेन स्ट्रक्चर्स हैं उसको डिस्क्राइब करते हैं। जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है इस ultrastructure of bacterial cell का वो है कैप्सूल और स्लाइम लेयर। क्या है ये, चलिए देखते हैं। कुछ bacteria की जो सेल वॉल होती है वो डिफ्यूज्ड होती है, फैली हुई होती है, लूज इन्वेलोप यानी कि बहुत ज़्यादा लूजली होती है, बहुत ढीली होती है एंड बहुत ज़्यादा फैली हुई होती है उसके आउटर सरफेस पे। इसको हम बोलते हैं स्लाइम लेयर। ओके, एंड ये जो कैप्सूल या जिसको हम स्लाइम लेयर बोल रहे हैं ये कब बनता है? जब प्रोटोप्लाज्म का सेक्रेशन होता है, यानी जब उस bacteria सेल से प्रोटोप्लाज्म जो है वो बाहर निकल जाता है एंड उसके चारों तरफ फैल जाता है, जैसे कि हम देख चुके हैं पॉलीसेकेराइड में। एंड इसका एग्जाम्पल है डेक्सट्रेन, लेवान एंड अमीनो एसिड की पॉलीपेप्टाइड चेन में भी हमको देखने को मिलता है। यानी कि सीधी सी बात है स्टूडेंट्स, सिंपली क्या है, जब प्रोटोप्लाज्म जो है निकल करके bacteria सेल के चारों तरफ फैल जाता है उसको हम बोलते हैं स्लाइम लेयर। ओके, इसकी एग्जाम्पल अभी हमने देखे, डेक्सट्रिन हो गया, लवान हो गया, या फिर अमीनो एसिड की पॉलीपेप्टाइड की चेन में भी हमको इस टाइप की स्लाइम लेयर देखने को मिलती है। लेकिन अगर हम बात करें कुछ साइंटिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर ये लेयर जो है ये बनी हुई है नाइट्रोजनियस सब्सटेंसेस से, तो इसको हम बोलते हैं कैप्सूल। यानी सीधी सी बात है, जो हमको ये bacterial cell के चारों तरफ प्रोटोप्लाज्म फैल करके कलेक्ट हो गया है, एंड अगर मान लेते हैं ये जो लेयर है नाइट्रोजनियस सब्सटेंस की होगी तो हम बोलेंगे इसको कैप्सूल। लेकिन अगर ये लेयर बनी हुई है पॉलीसेकेराइड की तो उस केस में हम इसको बोलते हैं स्लाइम लेयर। ओके, अब हम बात करते हैं स्टूडेंट्स की अगर ये कैप्सूल की जो थिकनेस है वो 0.2 माइक्रो से भी ज़्यादा है तो इसको हम बोलते हैं मैक्रो कैप्सूल। लेकिन अगर इसकी थिकनेस जो है वो 0.2 माइक्रो से कम है तो इसको हम बोलते हैं माइक्रो कैप्सूल। यानी कि सीधी सी बात है 0.2 माइक्रो से ऊपर होगी तो मैक्रो कैप्सूल, बड़े कैप्सूल हो जाएंगे, एंड अगर 0.2 माइक्रो से कम होगी तो उसको हम बोलेंगे माइक्रो कैप्सूल। ओके, अब ये जो कैप्सूल है ये करता क्या है? बेसिकली कैप्सूल जो है bacteria की सेल को प्रोटेक्ट करता है from the desiccation. What is a desiccation exactly? जिसको हम हिंदी में बोलते हैं निर्जलीकरण, यानी कि एक bacteria के सेल का पूरा पानी बाहर निकल जाना, उसी को हम बोलते हैं डेसिकेशन। तो पूरा पानी जो bacterial cell के अंदर है या जो भी फ्लूइड है वो बाहर नहीं निकले, उसको रोकता है ये कैप्सूल। एंड इसके अलावा फेगोसाइटोसिस को भी प्रिवेंट करता है, रोकता है, प्रोटेक्ट करता है। अब बात आती है कि ये फेगोसाइटोसिस क्या होता है। एक ऐसी प्रोसेस जिसके थ्रू कुछ लिविंग सेल्स जो होते हैं, जिसको हम बोलते हैं फेगोसाइट्स, वो इंजेस्ट करते हैं या इंगल्फ करते हैं अदर सेल्स को। समझाता हूँ ये क्या होता है एग्जैक्टली फेगोसाइटोसिस, कि यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट्स कि एक सेल जो है, एक bacteria जो है वो दूसरे bacteria को खा लेता है बाय यूजिंग द इंजेक्शन। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं किस तरीके से यहाँ पे इंजेक्शन हो रहा है। सबसे पहले यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक हमारे पास bacteria है एंड bacteria के कांटेक्ट में कोई दूसरा bacteria आया, ओके, या दूसरा कुछ भी चीज़ आई, तो ये किस तरीके से वन बाय वन इसको अपने पास ला करके एंड उसको कंज्यूम कर ले रहा है, ये आप देख पा रहे हैं। तो इसको बोला गया है फेगोसाइटोसिस। तो जो कैप्सूल है इस फेगोसाइटोसिस से भी प्रोटेक्ट करता है। ओके, आगे बोला गया है कि जो bacteria में जो वायरुलेंस है, वायरुलेंस मतलब व्हाट, हार्मफुल। तो bacteria में जो हार्मफुल चीज़ें हैं वो इसलिए होती है क्योंकि हमारे इस bacterial cell के पास कैप्सूल प्रेजेंट होता है। ओके, लेकिन अगर हम बात करें नॉन कैप्सुलेटेड bacteria की तो वो हार्मफुल नहीं होते हैं एंड उसको हम इजीली डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। यानी कि स्टूडेंट्स यहाँ पे मतलब ये है कि जो कैप्सूल्ड bacterial cell होते हैं उसको हम डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं, वो हमारे लिए बहुत नुकसान करता है to the human being, to the other animals. लेकिन नॉन कैप्सुलेटेड जो bacteria होते हैं वो उतने नुकसान नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, अब सेकेंड पॉइंट को समझते हैं, दैट इज सेल वॉल। तो बेसिकली किसी भी एक bacteria की जो सेल वॉल होती है वो एक रिजिड स्ट्रक्चर, बहुत कड़ा स्ट्रक्चर होता है जो कि प्रोवाइड करता है, एक फिक्स शेप देता है उस bacteria की बॉडी को। ओके, एंड उसके साथ साथ उसके अंदर जो भी सेल ऑर्गेनेल्स हैं, जो भी बॉडी पार्ट्स हैं, उनको भी एक पर्टिकुलर प्रोटेक्शन देता है, उनको बचाता है। ओके, सेल वॉल का यही काम है बेसिकली। bacteria के सेल वॉल का जो एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो ये है कि इसका जो स्ट्रक्चर है वो ग्रेन्युलर होता है, यानी कि एक दाने के टाइप के होता है, एंड ये एक प्लांट सेल के माइक्रोफिब्रिलर के जैसे बिल्कुल भी नहीं होता है। ओके, सो बेसिकली मैं ये बोल सकता हूँ कि प्लांट सेल के स्ट्रक्चर से इन bacteria की जो सेल वॉल है उनका स्ट्रक्चर अलग होता है एंड इसका स्ट्रक्चर ग्रेन्युलर होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं कि ये जो bacteria की जो सेल वॉल होती है वो बनी हुई होती है म्यूकोपेप्टाइड की, जिसको हम और एक वर्ड से जानते हैं that is peptidoglycan, या इसी को बोलते हैं ग्लाइकोपेप्टाइड, या इसी को हम बोलते हैं म्यूराइन। ये सब प्रोटीन के नाम है, इसके थ्रू बनी हुई होती है bacteria की सेल वॉल। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो ये म्यूकोपेप्टाइड है एक हीट्रोपॉलीमर होता है, एक टाइप का मतलब पॉलीमर है जो कि बना हुआ होता है तीन मेजर कंपोनेंट से। तीन मेजर कंपोनेंट से मिलकर के ये जो म्यूकोपेप्टाइड की लेयर होती है, जो सेल वॉल जिससे बनी हुई होती है bacteria की, उसमें तीन मेजर कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं। The very first is a N acetyl glucosamine, second is a N acetyl muramic acid, third है यहाँ पे चार या पांच जो है एमिनो एसिड्स मिलकर के एक मेजर कंपोनेंट बनाते हैं। अब ये चार या पांच एमिनो एसिड्स कौन-कौन से होते हैं? The very first is a L alanine, second D glutamic acid, third di aminopimelic acid जिसको हम डी ए पी ए बोलते हैं, next D alanine and last is a glycine और लाइसिन जिसको हम बोलते हैं। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स क्या होता है, ये जो मेजर कंपोनेंट्स हैं इनके साथ में ही जो है म्यूकोपेप्टाइड फॉर्म होता है, बनता है। ओके, कुछ bacteria की अगर हम बात करते हैं उनके जो सेल वॉल होती है उनमें चिटिन एंड लिपिड नाम का हमको प्रोटीन देखने को मिलता है। ओके, चिटिन जो है एक फाइब्रस सब्सटेंस होता है जो कि कंसिस्ट करता है पॉलीसेकेराइड, एंड अगर हम लिपिड की बात करते हैं तो वो भी एक प्रोटीन है, एक सब्सटेंस है बेसिकली जो कि इनसॉल्यूबल होता है वाटर में, यानी कि वाटर के अंदर ये घुलता नहीं है। Okay students, gram positive bacteria की सेल वॉल की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे जो है म्यूकोपेप्टाइड की क्वांटिटी कितनी होती है वो लगभग 80% तक होता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं ग्राम नेगेटिव bacteria में तो ये हमको देखने मिलता है सिर्फ 3 से 12% तक ही। ओके स्टूडेंट्स, तो अगर अब हम बात करते हैं एसिडोबैक्टर की सेल वॉल के लिए तो वहाँ हमको जाइलिनम देखने मिलता है। अगर हम बात करते हैं एक्टिजिनम एंड जाइमोसेक्रेसिना वेंटिक्यूली की बात करते हैं तो ये बना हुआ होता है सेल्यूलोज का। ओके स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ग्राम पॉजिटिव bacteria की सेल वॉल तो वो कंटेन करते हैं टाइकोइक एसिड भी। तो ये एक तरह का एसिड होता है जिसके थ्रू ग्राम पॉजिटिव bacteria की सेल वॉल बनी हुई होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो बेसिकली स्टूडेंट्स आप यहाँ पे इस डायग्राम के हेल्प से ये डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, देख सकते हैं क्या डिफरेंस है कि ये gram positive and gram negative की जो सेल वॉल होती है, ओके, ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये ग्राम पॉजिटिव bacteria की सेल वॉल का डायग्राम है। एंड जब आप ये फिगर बी की तरफ देखते हैं तो ये ग्राम नेगेटिव bacteria की सेल वॉल को रिप्रेजेंट करता है। ओके, डिफरेंस क्या है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रही है कि जो सेल मेम्ब्रेन है दोनों में ही आपको दिख रही है हॉरिजॉन्टल बेस पे है। एंड इसके बाद ग्राम पॉजिटिव में जो लेयरिंग है टाइकोइक एसिड की, पेप्टिडोग्लाइकेन की, तो ये बेसिकली आपको वर्टिकल लेयर्स दिख रही हैं। ओके, लेकिन अगर आप इस ग्राम नेगेटिव bacteria की तरफ देखेंगे तो इसकी सेल वॉल में आपको peptidoglycan just above the cell membrane, okay, cell membrane के ऊपर आपको पेप्टिडोग्लाइकेन की लेयर देखने को मिलती है, उसके ऊपर लाइपोप्रोटीन की लेयर देखने को मिलती है, एंड उसके ऊपर फॉस्फोलिपिड की लेयर देखने को मिलती है, and at the last lipopolysaccharides की आपको लेयर देखने को मिलती है। अब यहाँ पे हो क्या रहा है स्टूडेंट्स एग्जैक्टली, इस ग्राम नेगेटिव bacteria में सभी लेयर जो है वो हॉरिजॉन्टल बेसिस पे होती है। तो ये था स्ट्रक्चर सेल वॉल का as compare to the gram positive bacteria and the gram negative bacteria. Okay, चलिए अब नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, that is cell membrane. So जो सेल मेम्ब्रेन होती है स्टूडेंट्स ये हमको जस्ट नीचे देखने मिलती है इस सेल वॉल के, ओके, एंड प्रोटोप्लाज्म के चारों तरफ देखने को मिलती है सेल मेम्ब्रेन। अभी किस तरीके से होता है इन तीनों पॉइंट्स को पहले हम डायग्राम से समझते हैं। ओके, चलिए डायग्राम देखते हैं। तो स्टूडेंट्स जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक bacteria है, ओके, इस bacteria की जो आखिरी में आपको ये जो दो लाइन दिख रही है, ओके, ये जो लास्ट की दो लाइन से ये मिलकर के सेल वॉल बनाती है, आप देख भी पा रहे हैं ये जो लाइन जा रही है, ओके, ये लाइन जो है ये सेल वॉल को रिप्रेजेंट करती है। अब देखिए यहाँ पे जो सेल वॉल हमने देखे थे उस सेल वॉल के बाहर जो है अंदर का प्रोटोप्लाज्म बाहर निकल के फैल जाता है इस सेल वॉल के चारों तरफ, जिसको क्या बोलते हैं हम, इसको हम बोलते हैं कैप्सूल और स्लाइम लेयर, राइट। अब डायग्राम से आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर होगी कि अंदर का प्रोटोप्लाज्म इस सेल वॉल से बाहर निकल के इस सेल वॉल के चारों तरफ फैल जाता है, जिसको क्या हम बोलते हैं, कैप्सूल या फिर स्लाइम लेयर। अब जो थर्ड पार्ट है सेल मेम्ब्रेन, तो जैसे कि हमने अभी थ्योरी में पढ़े थे कि सेल वॉल के जस्ट नीचे, ओके, सेल वॉल के जस्ट नीचे वहां पे हमको क्या देखने मिलती है, सेल मेम्ब्रेन। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये दो लाइन के बाद और एक लाइन यहाँ से गई है, आपको दिख रहा है, यानी कि आप गौर से देखिए ये एक लाइन गई है, ये दूसरी गई है एंड ये तीसरी लाइन गई है। तो जो तीसरी लाइन जा रही है ना, आप यहाँ देख भी रहे हैं कि जो तीसरी लाइन जा रही है इसको हम क्या बोल रहे हैं, सेल मेम्ब्रेन। यानी कि सेल वॉल के जस्ट नीचे जो लेयर होती है, जो बाउंड्री होती है, उसको हम बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। ओके, तो चलिए इस सेल मेम्ब्रेन के बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। तो वही यहाँ पे बोला गया स्टूडेंट्स कि सेल वॉल के जस्ट नीचे एंड प्रोटोप्लाज्म के चारों तरफ हमको एक लेयर देखने को मिलती है, उसको हम बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। ओके, एंड ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये एक लिविंग एंड सेमी परमिएबल होती है। लिविंग का मतलब कि इसमें जान होती है। ओके, एंड हम बात करते हैं सेमी परमिएबल। अब इस सेमी परमिएबल का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स कि एक ऐसी मेम्ब्रेन जिसमें से वही चीज़ें जा सकती है अंदर या बाहर, आई मीन बाहर से अंदर या फिर अंदर से बाहर, जिसको परमिशन रहेगी, okay, according to that bacteria. तो उसको बोलते हैं सेमी परमिएबल, यानी कि उनको कुछ लोगों को जाने की अनुमति रहेगी, सेमी मतलब हाफ होता है, यानी कि कुछ लोगों को अंदर से बाहर, बाहर से अंदर जाने की परमिशन रहेगी एंड कुछ लोगों को नहीं रहेगी। तो इसलिए इसको बोला गया सेल मेम्ब्रेन को सेमी परमिएबल। ओके, अब यहाँ पे एक स्पेस देखने को मिलता है स्टूडेंट्स हमको cell wall and cell membrane के बीच में, जैसे कि अभी हमने डायग्राम में देखे थे कि cell wall and cell membrane के बीच में एक स्पेस छूटा हुआ रहता है, जिसको हम बोलते हैं पेरीप्लाज्मिक स्पेस। ओके, उस स्पेस को हम बोलते हैं पेरीप्लाज्मिक स्पेस। अगर हम केमिकली बात करें तो ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये स्ट्रक्चर में लाइपोप्रोटीन के जैसे होती है। ओके, इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स, लाइपोप्रोटीन का स्ट्रक्चर होने का मतलब ये होता है कि ये जो सेल मेम्ब्रेन होती है बनी हुई होती है फॉस्फोलिपिड्स की एंड प्रोटीन से मिलकर के बनी हुई होती है। ओके, इतना क्लियर है। तो ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये एक्चुअली कंटेन करती है बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम्स। ओके, जितने भी इंपॉर्टेंट एंजाइम्स होते हैं वो इसी सेल मेम्ब्रेन के अंदर वो कंटेन करते हैं, जिसकी जरूरत पड़ती है सेल वॉल के बहुत सारे कंपोनेंट के फॉर्मेशन में। ओके, यानी कि इस चीज़ को समझने की जरूरत है स्टूडेंट्स कि जो सेल वॉल के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो बनते कैसे हैं। तो बेसिकली जो सेल वॉल के कंपोनेंट्स होते हैं वो बनते हैं कुछ एंजाइम से, एंड ये एंजाइम्स कहाँ होते हैं? ये एंजाइम्स होते हैं सेल मेम्ब्रेन के पास। ओके, सेल मेम्ब्रेन कंटेन करती है इन सारे ही इंपॉर्टेंट एंजाइम्स को। इसके अलावा लिपिड्स और बहुत सारे जरूरी जो रेस्पिरेटरी एंजाइम्स होते हैं वो भी इसी सेल मेम्ब्रेन के अंदर हमको देखने को मिलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, बहुत सारे bacteria में जो सेल मेम्ब्रेन है वो क्या फॉर्म करती है एग्जैक्टली? मेसोसोम्स आफ्टर इनफोल्डिंग। इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि ये जो आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं मेसोसोम्स। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारे पास सेल मेम्ब्रेन है वो इस मेसोसोम्स का जो है आप देख रहे हैं कि उसी लेयर से जाकर के ये बना हुआ है। तो जो सेल मेम्ब्रेन है इन मेसोसोम्स का क्रिएशन कर सकती है by using the infolding. Okay, so अगर स्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें स्टूडेंट्स तो ये वेसिकुलर होते हैं, लेमेलर होते हैं, या फिर इसको बोलते हैं ट्यूबुलर ऑफ मेम्ब्रेन की बनी होती है। तो यहाँ पे वेसिकुलर का मतलब क्या है कि वहाँ पे एयर जो है वो इजीली सप्लाई की जा सकती है। हिंदी में इसको बोलते हैं वायु कोशीय, यानी कि एयर जो है वो इजीली आने जाने लगती है वहाँ से। लेमिलर का मतलब होता है कि मल्टीपल लेयर्स देखने को मिलती है, एंड ट्यूबुलर यानी कि ट्यूब के फॉर्म में बनी होती है, एक ट्यूब जैसे हमको दिखाई देती है। ओके, एंड ये वो सभी कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि हमको एक यूनिट मेम्ब्रेन के अंदर देखने को मिलती है उस टाइप के स्ट्रक्चर इसका होता है। ओके, इतना क्लियर है स्टूडेंट्स। हालांकि ये जो मेसोसोम्स हैं ये रिप्रेजेंट करते हैं एक सेल मेम्ब्रेन के स्पेसिफिक पार्ट को। ओके, अभी हमने डायग्राम में देखे थे जो मेसोसोम्स थे वो एक स्पेसिफिक पार्ट है उस सेल मेम्ब्रेन का, लेकिन अगर हम बात करें इन मेसोसोम्स की, अगर हम स्पेसिफिक लोकेशन यानी कि एक फिक्स जगह बता दें कि वहीं होता है, तो इस चीज़ का नॉलेज नहीं है। यानी कि स्टूडेंट्स बोलने का मतलब ये है कि मेसोसोम्स की जो स्पेसिफिक लोकेशन है वो कोई स्पेसिफिक या फिक्स लोकेशन नहीं होती है, जिसके बारे में कोई भी हमको नॉलेज नहीं होता है। कभी किसी bacteria में हमको अलग लोकेशन पे देखने मिलता है तो किसी bacteria में अलग जगह पे देखने को मिलती है ये मेसोसोम्स। अब हम बात करते हैं इस मेसोसोम के फंक्शन को लेकर के। तो एक लिविंग bacterial cell के अंदर हमको ये एक पर्टिकुलर फिक्स फंक्शन शो नहीं करता है। ओके, तो वही बोला गया है कि जो इस मेसोसोम के अगर फंक्शंस की बात करें या इसके काम को लेकर के बात करें वो अप टू द मार्क नहीं होता है, यानी कि एक फिक्स हमको उसका जो फंक्शन है वो नॉलेज में नहीं है। एंड इन मेसोसोम्स को जनरली कंसिडर किया जाता है यूकैरियोटिक सेल के अंदर मिलने वाले माइटोकॉन्ड्रिया के इक्विवेलेंट माना गया है। ओके, यानी कि सीधी सी बात है जो मेसोसोम्स हैं ये हमको देखने मिलते हैं प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर, एंड जैसे कि हम यूकैरियोटिक सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया देखते हैं उसी टाइप से प्रोकैरियोटिक के अंदर हमको मेसोसोम्स को इक्विवेलेंट कंसीडर किया गया है। ओके, एंड इसको एक और चीज़ से कंपेयर किया गया है, इक्वल माना गया है, that is centre of respiration, यानी कि रेस्पिरेशन में भी इसका कहीं ना कहीं रोल होता है। ऐसा इसलिए हम बोल सकते हैं क्योंकि जो मेसोसोम्स होते हैं वो कंटेन करते हैं बहुत सारे रेस्पिरेटरी एंजाइम्स। ओके स्टूडेंट्स, यानी कि इस मेसोसोम्स के अंदर बहुत सारे हमको रेस्पिरेटरी एंजाइम्स देखने को मिलते हैं। इसके अलावा ये हेल्प करते हैं in the formation of cell wall, यानी कि सेल वॉल को बनाने के लिए भी मेसोसोम्स हेल्प करते हैं। एंड इसके अलावा इस सेल के जो भी एक्सक्रेटरी सब्सटेंस होते हैं, यानी कि इस सेल से जो भी कोई सब्सटेंस है जो बाहर निकलता है, एक्सक्रेट हो रहा है, वो भी निकालने के लिए ये मेसोसोम्स जो हैं हेल्प करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब डिटेल थी सेल मेम्ब्रेन के बारे में। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। चलिए अब देखते हैं साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म जो होता है स्टूडेंट्स, ये प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोइड एंड सेल मेम्ब्रेन के बीच में। ओके, एंड ये जो साइटोप्लाज्म है एक कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है। किस किस का मिक्सचर होता है समझते हैं, that is carbohydrate, protein, lipids, mineral elements, salts, vitamins and water, यानी इन सब चीज़ों का कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है जिससे साइटोप्लाज्म बनता है। अब हमने बात की कि हमको ये कहाँ देखने को मिलता है, तो चलिए डायग्राम से मैं आपको बताता हूँ। तो बेसिकली ये हो गई सेल वॉल एंड ये हो गया न्यूक्लियोइड। तो न्यूक्लियोइड एंड सेल वॉल के बीच में आपको डॉट डॉट जो दिख रहे हैं जिसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। तो यही बोला गया कि सेल वॉल एंड न्यूक्लियोइड के बीच में हमको ये साइटोप्लाज्म देखने को मिलता है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए अब इसके बारे में और इन डेप्थ में समझते हैं। इसके अलावा जो साइटोप्लाज्म है वो और क्या क्या कंटेन करते हैं, वो कंटेन करते हैं वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स एंड ग्लाइकोजन, जो कि आप इस डायग्राम में देख भी पा रहे होंगे कि जो वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स हैं वो आपको ये स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं। एंड इसके अलावा जो ग्लाइकोजन बताया गया था वो इस स्ट्रक्चर को बोला गया है, that is glycogen. Okay students, तो सल्फर एंड आयरन bacteria जो होते हैं वो कंटेन करते हैं सल्फर एंड आयरन उसके अंदर। ओके, एंड इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो मोस्ट ऑफ द मेम्ब्रेन होती है जो कि बाउंड करती है एक सेल के ऑर्गेनेल्स को, सेल के ऑर्गेनेल्स यानी कि सेल के अंदर बॉडी के अंदर जो भी हमको चीज़ें मिलती है, जो भी उसके पार्ट्स हैं उसको हम ऑर्गेनेल्स बोलते हैं। तो जो मोस्ट ऑफ द मेम्ब्रेन होती है वो बांध के रखती है सेल के ऑर्गेनेल्स को। तो अगर हम बात कर रहे हैं प्रोकैरियोटिक सेल के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनेल्स हैं जो कि एब्सेंट होते हैं, जैसे कि mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, plastids etcetera. ये जो है कंप्लीटली एब्सेंट हमको देखने को मिलते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर for the prokaryotic cells. Okay, and कुछ bacteria जो कि फोटोसिंथेटिक करते हैं, यानी कि अपना फूड खुद क्रिएट करते हैं by the using of photosynthesis process, तो वहाँ पे हमको बहुत सारे लेमिलास देखने को मिलते हैं, बहुत सारे लेयर्स देखने को मिलती हैं। इसका मतलब जो कि इक्विवेलेंट होते हैं थाइलेकॉइड्स के, जो कि हमको हायर प्लांट्स के अंदर देखने को मिलते हैं। यानी कि क्या बोला गया है, जो फोटोसिंथेटिक bacteria होते हैं उनमें हमको मल्टीपल लेयर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि हम ऐसे ही मल्टीपल लेयर स्ट्रक्चर देख पाते हैं हायर प्लांट्स के अंदर, थाइलेकॉइड्स के अंदर हमको देखने को मिलते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं कि बहुत सारे सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स जो है हमको यहाँ पे फैले हुए दिखाई देते हैं इन द साइटोप्लाज्म. ओके, अब बात करते हैं सेवेंटी एस जो है ये एक टाइप के राइबोसोम्स है। ओके स्टूडेंट्स, एंड यहाँ पे जो सेवेंटी एस में जो एस है वो स्वेडबर्ग एक यूनिट है जो कि बनी हुई होती है फिफ्टी एस एंड थर्टी एस के टाइप राइबोसोम से मिलकर के। तो कीप इन माइंड स्टूडेंट्स, जो सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम हमको देखने मिलता है इन साइटोप्लाज्म के अंदर, जो कि बने हुए होते हैं किन सब यूनिट से, वो होते हैं fifty S and thirty S type के राइबोसोम से मिलकर बने होते हैं। तो डोंट गेट कंफ्यूज स्टूडेंट्स, ये thirty S, fifty S, seventy S ये जस्ट नाम है कुछ राइबोसोम्स के जो आपको याद होने चाहिए। ओके, तो ये जो राइबोसोम्स है एग्जैक्टली स्टूडेंट्स, ये जमा होते हैं, एक्चुअली क्या बनाते हैं जमा होकर के, ये बनाते हैं पॉलीराइबोसोम्स। ओके, एंड ये जो पॉलीराइबोसोम बनाते हैं राइबोसोम्स, ये तब बनाते हैं जब प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस स्टार्ट होती है। ओके, यानी उस पूरी प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस के दौरान हमको पॉलीराइबोसोम्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि हम यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर देखते हैं, प्रोटोप्लाज्म जो है स्ट्रीमिंग करता है। स्ट्रीमिंग का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे इस सेल के अंदर जो भी फ्लूइड है, लिक्विड है, वो मूवमेंट करता है। इसके अंदर का जो भी मतलब साइटोप्लाज्म के अंदर जो भी लिक्विड है, फ्लूइड है, वो जो है स्ट्रीमिंग करने का मतलब है कि इधर उधर मोशन में रहता है, चलते रहता है, फ्लो होते रहता है। पर ये चीज़ जो है bacteria में हमको देखने को नहीं मिलती है। ओके, एंड इसके अलावा इनके साइटोप्लाज्म में साइटोस्केलेटन एंड वैक्यूल्स जो है वो कंप्लीटली हमको एब्सेंट देखने को मिलते हैं, यानी कि साइटोस्केलेटन एंड वैक्यूल्स देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ bacteria में हमको गैस के वैक्यूल्स जरूर देखने को मिलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये जानकारी थी साइटोप्लाज्म के बारे में। चलिए अब बात करते हैं न्यूक्लियोइड के बारे में। सो बेसिकली स्टूडेंट्स, आप इस bacteria में देख पा रहे हैं जो सेंट्रल में स्ट्रक्चर है इसी को हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड। ओके, चलिए इसके बारे में और जानते हैं। एक्चुअली एक bacteria के अंदर एक अलग सा distinct membrane bound true nucleus जो है उसकी कमी होती है, न्यूक्लियस हमको देखने को नहीं मिलता है। ओके, सो बेसिकली हमको bacteria के सेल वॉल के अंदर जो डीएनए है वो मिलता है एज अ सर्कुलर क्रोमोसोम के फॉर्म में। एंड ये जो सर्कुलर क्रोमोसोम होता है इसके अंदर हिस्टोन प्रोटीन की कमी होती है, यानी कि नहीं होता है histone protein. Okay, and in bacteria में ये जो सर्कुलर क्रोमोसोम होता है इसी को हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड या फिर इंसिपिएंट न्यूक्लियस। इंसिपिएंट न्यूक्लियस का मतलब मैंने पहले भी बताया हुआ है, ऐसा न्यूक्लियस जो कि अभी अभी जनरेट हुआ है, ओके, जिसको हम जीनोफोर भी बोलते हैं। यानी कि ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये न्यूक्लियस नहीं है, ये न्यूक्लियोइड है। एंड न्यूक्लियोइड को हम इंसिपिएंट न्यूक्लियस भी बोलते हैं जो कि अभी अभी जनरेट हुआ है। ओके, तो एक bacteria cell का जो न्यूक्लियस होता है वो प्रिमिटिव होता है, यानी कि अभी अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ है बनना, उसका इनिशियल स्टेप पे है वो। एंड इसके अंदर न्यूक्लियोलस की कमी देखने को मिलती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की कमी देखने को मिलती है, एंड साथ में न्यूक्लियर सेप भी देखने को नहीं मिलता है। तो न्यूक्लियर सेप का मतलब क्या है, एक बेसिकली न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड होता है उस लिक्विड को बोला जाता है स्टूडेंट्स न्यूक्लियर सेप। ओके, तो अगर हम बात करें एस्केरिकिया कोली के अंदर क्या होता है स्टूडेंट्स, जो साइटोप्लाज्म में हम देखते हैं कि 700 माइक्रो से 1400 माइक्रो तक एक लॉन्ग सर्कुलर डीएनए देखने को मिलता है। एंड जब ये अनकॉइल होता है, जब उनके डुप्लीकेशन की बात होती है, जब वो अपने आप को डुप्लीकेट करने की कोशिश करता है और कॉपीज बनाने की कोशिश करता है, तो उस समय हमको दो नए कॉइल स्ट्रैंड्स देखने को मिलते हैं। अभी स्ट्रैंड्स का मतलब होता है कि एक सिंगल पीस। ओके, इस चीज़ को समझते हैं स्टूडेंट्स कि एग्जैक्टली क्या होता है। एस्केरिकिया कोली के अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है वहाँ पे एक बहुत लॉन्ग सर्कुलर डीएनए होता है एंड एक डीएनए से दो डीएनए बन जाते हैं जब वहाँ पे डुप्लीकेशन होना स्टार्ट होता है। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। तो ये था न्यूक्लियोइड के बारे में। चलिए अब हम बात करते हैं प्लाज्मिड्स के बारे में। तो प्लाज्मिड क्या होते हैं स्टूडेंट्स, अगर मैं स्ट्रक्चर में दिखा दूं यहाँ पे bacterial cell के अंदर जो आप ये दो रिंग्स देख रहे हैं इसी को हम बोलते हैं प्लाज्मिड। ओके, तो एग्जैक्टली क्या होता है, क्रोमोसोम के अलावा जो डीएनए सेगमेंट हमको देखने मिलता है in the form of small rings, उसी को हम बोलते हैं दैट इज प्लाज्मिड। ओके, अब हम बात करते हैं एक फेमस साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है लेडरबर्ग। उन्होंने 1952 में सबसे पहले एक टर्म यूज़ की थी दैट इज प्लाज्मिड, एंड इस टर्म प्लाज्मिड का यूज़ हुआ था एक्स्ट्रा क्रोमोसोम के लिए। ओके, तो अगर हम बात करते हैं एक bacterial cell में जो क्रोमोसोम है उसी को कंसीडर किया गया है एज अ न्यूक्लियस, क्योंकि प्रोकैरियोटिक के अंदर हमको वेल डेवलप्ड एक न्यूक्लियस की कमी देखने मिलती है, तो वहाँ पे जो न्यूक्लियस है वो एक्चुअली क्रोमोसोम होता है, तो इसी क्रोमोसोम को हम न्यूक्लियस कंसीडर करते हैं। तो यहाँ पे जो प्लाज्मिड्स होते हैं उनको हम बोलते हैं extra chromosomal DNA fragments. Okay students, यानी प्लाज्मिड्स को और एक नाम दिया गया है कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए फ्रेगमेंट्स भी आप बोल सकते हैं। एंड जब इनका रेप्लिकेशन होता है, यानी कि जब एक कॉपी से मल्टीपल कॉपीज बनती है उनकी एंड ये इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेट करते हैं, तो उस कंडीशन पे वो अपने आप को ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक सेल से दूसरे सेल में। यानी कि बोलने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि जब डीएनए की मल्टीपल रेप्लिकास बन जाते हैं, मल्टीपल कॉपीज बन जाती है, उसके बाद ये जो डीएनए है वो एक सेल से दूसरे सेल में ईजिली ट्रांसफ़र हो सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो जब प्लाज्मिड को अटैच किया जाता है मेन क्रोमोसोम के साथ, सीधी सी बात है क्योंकि ये प्लाज्मिड है एंड ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोम है, तो इसको अटैच करना होगा मेन क्रोमोसोम के साथ, जिसको हम बोलते हैं एपिसोम। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है प्लाज्मिड के बारे में। तो अब हम बात करते हैं इस प्लाज्मिड के तीन टाइप देखने को मिलते हैं। चलिए देखते हैं वो कौन से तीन टाइप हैं। तो जो तीन टाइप होते हैं प्लाज्मिड्स के वो क्या होते हैं? एफ फैक्टर या इसको सेक्स फैक्टर बोलते हैं, then second is a R factor and third is a col factor. तो चलिए इन तीनों को समझते हैं one by one. The very first is a F factor या इसको बोला गया है सेक्स फैक्टर। तो ये एग्जैक्टली क्या है स्टूडेंट्स? इस एफ फैक्टर में एफ का मतलब होता है फर्टिलिटी फैक्टर। ओके, तो ये जो एफ फैक्टर यानी कि फर्टिलिटी फैक्टर होता है स्टूडेंट्स, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं जब ये हेरिडिटरी मटेरियल को एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफर करते हैं। यानी कि इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि एक सेल से दूसरे सेल में जब हेरिडिटरी मटेरियल को ट्रांसफर करना होता है तो ये काम करता है एफ फैक्टर। ओके, तो ऐसे फैक्टर जिनके अंदर एफ फैक्टर अवेलेबल होते हैं उसको हम बोलते हैं एफ पॉजिटिव या फिर उसी को बोलते हैं डोनर। ओके, एंड ऐसा bacteria जिसके अंदर एफ फैक्टर अवेलेबल नहीं होता है उसको हम बोलते हैं एफ नेगेटिव या फिर रेसिपिएंट। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से कंजुगेट होते हैं जब वो आपस में जुड़ते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो जब ये आपस में जुड़ते हैं तो उस कंडीशन पे एफ फैक्टर ही रिस्पॉन्सिबल होता है जो कि हेरिडिटरी मटेरियल को एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफर करता है। तो चलिए इसको एक डायग्राम से समझते हैं स्टूडेंट्स। तो इस डायग्राम में समझते हैं कि कंजुगेशन का मतलब क्या होता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो सेल्स हैं, ओके, जिसमें यहाँ पे बोला गया कि ये प्लाज्मिड्स हैं। मोबाइल प्लाज्मिड का मतलब है कि जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जा सकता है। ओके, मोबाइल का मतलब एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जा सकता है। एंड प्लाज्मिड जो है वो अभी हमने समझे थे। तो जो ब्लू कलर का रिंग आपको दिख रहा है इसको बोला गया है मोबाइल प्लाज्मिड। वो लेफ्ट वाले जो bacteria में हम देख रहे हैं कि जो ब्लू कलर का जो एक रिंग है जिसको हम प्लाज्मिड बोल रहे हैं वो अवेलेबल है, तो ये एफ फैक्टर इसमें अवेलेबल है, तो ये डोनर होगा। एंड राइट साइड पे हम देख रहे हैं एक दूसरा bacteria जिसके अंदर सिर्फ रेड कलर का रिंग है जिसको हम क्रोमोसोम बोल रहे हैं, तो इसके अंदर जो है एफ फैक्टर अवेलेबल नहीं है, यानी कि मोबाइल प्लाज्मिड अवेलेबल नहीं है, एंड हम देख रहे हैं जो डोनर है, जो कि देने वाला है, उसके पास एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर है जिसको हम बोलते हैं पाइलस। इस पाइलस के थ्रू ही जो डीएनए है वो ट्रांसफर होता है। डीएनए का मतलब प्लाज्मिड या एफ फैक्टर जो है वो ट्रांसफर होने वाला है। तो यहाँ पे सेकेंड स्टेप में दिखाया गया है कि किस तरीके से इस पाइलस का यूज़ करते हुए डोनर जो है अटैच होता है रेसिपिएंट से। ओके, थर्ड डायग्राम में दिखाया गया है कि ये दोनों जो bacteria हैं वो आपस में जॉइंट हो चुके हैं, कंजुगेट हो चुके हैं। एंड यहाँ से किस तरीके से ट्रांसफ़र हो रहा है प्लाज्मिड वो दिखाया गया है। एंड जब ये ट्रांसफ़र सक्सेसफुल हो जाता है उसके बाद ये दोनों ही जो bacteria है वो सेपरेट हो जाते हैं। एंड सेपरेशन के बाद आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे कि अब जो रेसिपिएंट bacteria था उसके अंदर भी एक पाइलस फॉर्म हो चुका है, क्योंकि अब उसके अंदर भी हमको एफ फैक्टर या फिर प्लाज्मिड जो है वो देखने को मिलता है। तो इस तरीके से कंजुगेशन होता है दो bacteria के बीच में। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। तो चलिए देखते हैं second plasmid, that is R factor. तो इस आर फैक्टर को हम बोलते हैं रेजिस्टेंट फैक्टर। अब ये रेजिस्टेंट क्या करेगा, क्या रोकेगा, समझते हैं इसको। एग्जैक्टली ये जो आर फैक्टर ये प्रोवाइड करता है रेजिस्टेंट पावर, एक ताकत देता है जिससे जो bacteria है अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। किस चीज़ से प्रोटेक्ट करता है? डीजेनरेटिंग, यानी कि उसको कोई मार नहीं डाले, वो खत्म नहीं हो जाए, उस चीज़ से रोकता है। ओके, इसके अलावा ये प्रोवाइड करते हैं रेजिस्टेंस अगेंस्ट एंटीबायोटिक्स के, यानी कि एंटीबायोटिक्स के अगेंस्ट ये रेजिस्टेंस जनरेट करते हैं, रेजिस्टेंस करते हैं, उनको अपनी तरफ आने नहीं देते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए बोला जाए तो टेट्रासाइक्लिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, इस टाइप के जो एंटीबायोटिक्स हैं उनसे अपने आप को रेजिस्ट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था R factor, it means resistant factor. जो थर्ड प्लाज्मिड है वो है कॉल फैक्टर। एक्चुअली ये जो कॉल है यहाँ से कोलिसिन आया है। ओके स्टूडेंट्स, कोलिसिन बेसिकली एक प्रोटीन है। तो एग्जैक्टली जो bacteria है वो हेल्प करता है कोलिसिन को प्रिपेयर करने के लिए, ऐसा फैक्टर बोला गया है कॉल फैक्टर। ओके, इसी को और एक टर्म से बुलाया जाता है, that is colicinogenic factors. Okay, col factor मतलब कोलिसिनोजेनिक फैक्टर्स। तो ये जो है प्रेजेंट होते हैं उन bacteria के अंदर जिनमें एबिलिटी होती है एंटीबायोटिक्स को बनाने की, यानी कि कुछ bacteria होते हैं स्टूडेंट्स जो कि एंटीबायोटिक्स को बना सकते हैं, उन्हीं के अंदर हमको कॉल फैक्टर जो है देखने को मिलता है। ओके स्टूडेंट्स, जनरली अगर हम बात करें कि एस्केरिकिया कोली के अंदर जो यूज होता है नॉर्मल प्लाज्मिड वो है P P R three twenty two, okay, जो कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में भी हमने यूज होते हुए देखा है। तो ये थी details students about the ultrastructure of bacterial cell. I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।